इस वीडियो में बताने वाला हो कि इस वीडियो को ध्यान से देखना है जिससे आपको समझ में आएगा 16 February 2020 में किन बच्चों का सिलेक्शन मेरिड लिस्ट में हुआ है दो टाइप से मेरिड लिस्ट तयार होती है एक ग्रामी रुबा के लिए और एक सहरी रुबा के लिए दोनों लिस्ट के बारे में step by step हम लोग जानते है उससे पहले देखते हैं कि 2018 और 2019 में किस टाइप से मेरिड लिस्ट तयार हुई थी शिस्योती परिक्षा निकाल फेबरी 2019 और शिस्योती परिक्षा निकाल फेबरी 2018 यहाँ पर गुनवत्ता यादि दिया है दोनों में आगे बढ़ते हैं राज जी इस तरिये मेरिड लिस्ट यहाँ पर दो आप्शन तीन आप्शन आ जाते हैं साहरी इवाग, ग्रामी निवाग और सीबी एसी तो सबसे पहले हम लोग साहरी इवाग में मेरिड लिस्ट क्या होने वाली हो देख लेते हैं तो 18 फेबरी 2018 में 87.2483 परसेंट वाले बच्चों का मेरिड लिस्ट में सिलेक्षन हुआ था जिन में 112 बच्चे सामिल थे फिफ्ट क्लास 24 फरवरी 2019 में 91.8919 परसेंट वाले बच्चों का सिलेक्षन मेरिड लिस्ट में हुआ था जिसमें 113 बच्चे सामिल थे साहरी इवाग में जिससे हम गैसिंग कर सकते हैं कि 16 फेवरी 2020 में 94.17 परसेंट वाले बच्चों का सिलेक्षन मेरिड लिस्ट में होने वाला है जिसमें 106 बच्चे सामिल रहेंगे अब देखते हैं ग्रामी निवाग में मेरिड लिस्ट किस टाइप से होने वाली है तो ग्रामी निवाग में 88.5906 परसेंट वाले बच्चों का सिलेक्षन मेरिड लिस्ट में हुआ था जिसमें 121 बच्चे सामिल थे ग्रामी निवाग के लिए 24 फवरी 2019 में 93.9189 परसेंट वाले बच्चों का सिलेक्षन मेरिड लिस्ट में हुआ था जिसमें 102 बच्चे सामिल थे ग्रामी निवाग के लिए इस टाइप से हम गैसिंग कर सकते हैं कि 16 फवरी 2020 में 92.25 परसेंट वाले बच्चों का सिलेक्षन मेरिड लिस्ट में होने वाला है जिसमें 116 बच्चे और 116 बच्चों का सिलेक्षन होने वाला है इस टाइप से 16 फवरी 2020 की मेरिड लिस्ट होने वाली है वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए सेर कीजिए चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जड़े